हेई फ्रेंज वेलकम वेलकम बाक तू एजुकेशनल चैनल कैसे हैं आप सब आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे आज हम पढ़ने वाले हैं मोसम के बारे में येस मोसम और ये देखिए कितने प्यारे प्यारे मोसम हैं और बच्चे बड़े बुड़े हर कोई इन मोसमों का कितना आनंद उठाते हैं आपको कौन सा मोसम सबसे अधिक प्रियर है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं सो ज्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए आईए हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं मोसम पहला वाक्य भारत में तीन प्रकार के मो साथ तो भारत में कितने प्रकार के मोसम होते हैं तीन तरह के और इनके नाम क्या है सर्दी गर्मी और बर्सात सर्दी के मोसम में ठंडी हवाएं चलती हैं दूसरा वाक्य क्या है सर्दी के मोसम में ठंडी हवाएं चलती हैं तीसरा वाक्य सर्दी में हम स्वेटर टोपी और पोट पहनते हैं सर्दी में हम स्वेटर टोपी और कोट पहनते हैं चोथा वाक्य सर्दी के बाद गर्मी आती है इस मौसम में तेज धूप होती है और शरील से पसीना निकलता है इस मौसम में तेज धूप होती है और शरील से पसीना निकलता है पाजवा वाक्य गर्मी से राहत पाने के लिए लोग पंखे, कूलर, आदी का प्रयोग करते हैं गर्मी से रहत पाने के लिए लोग पंखे, कूलर, आधी का प्रयोग करते हैं छटा वाक्य गर्मी के बाद बरसाग का मोसम आता है साथवा वाक्य बरसाग में अक्सर पानी बरसता है आत्वा वाक्य अत्वर लोग चतरी और रेनकोट का प्रयोग करते हैं नोवा वाक्य इस प्रकार हम तीनों मोसम का आनद उठाते है इस प्रकार हम तीनों मोसम का आनंद उठाते हैं ये देखिए ये कौन सा मोसम है गर्मी और ये कौन सा मोसम है सर्दी और ये बरसाथ आईए इसको एक बार फिर से रिवाइस कर ले मोसम भारत में तीन प्रकार के मोसम होते हैं सर्दी, गर्मी और बरसाथ सर्दी के मौसम में ठंडी हवाएं चलती है सर्दी में हम स्वेटर, टोपी और कोट पहनते है सर्दी के बाद गर्मी आती है इस मौसम में तेज धूप होती है और शरीर से पसीना निकलता है गर्मी से राहत पाने के लिए लोग पंखे, कूलर, आधी का प्रियोग करते है गर्मी के बाद बर्सात का मौसम आता है बर्सात में अक्सर पानी बरसता है अधा लोग छतरी और रेनकोट का प्रियोग करते है इस प्रकार हम तीनों मौसम का आनन उठाते है thank you so much for watching friends if you like don't forget to thumbs up and share this in your group